दोस्तों Bajaj Dominar 250 में तीन न्यू कलर को लॉन्च करने जा रही है, जिसका इमेज लॉन्च से पहले आउट हो चुका है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कौन कौन से कलर में dominar 250 आ रही है और क्या कुछ इसमें देखने को मिलता है और इसका प्राइस कितना होने वाला है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Bajaj अपने पल्सर रेंज में न्यू कलर स्कीम दे रही है, बट अब dominar 250 में भी न्यू कलर स्कीम के साथ आ रही है, जिसमें आपको डुअल टोन पेंट स्कीम देखने को मिलेगा। लीक हुई इमेज में आप देख सकते हैं कि आने वाली dominar 250 देखने में कैसी होने वाली है। सबसे पहला जो कलर है वो है ऑरेंज, सेकेंड है येलो एंड जो थर्ड है वो है ब्लैक। बट Bajaj ने इनको एक स्पेसिफिक नेम भी दिया है जो कि इस प्रकार है। फर्स्ट है citrus rush and matte silver, second है sparking black and matte silver और जो थर्ड है वो है racing red and matte silver. ये जो तीन न्यू कलर आने वाली है dominar 250 में, इसके पहले से जो दो कलर है उसमें इसको शामिल कर दिया गया है। इसका मतलब अब आपको dominar 250 में पांच कलर स्कीम देखने को मिल जाएगा। ये तीन न्यू कलर तो आपको देखने को मिलता ही है, बट जो पहले से दो कलर इसमें है जो कि एक ब्लैक और रेड का है, वो चीज़ें भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। तो आपको अब टोटल पाँच कलर ऑप्शन देखने को मिल जाता है Bajaj की dominar 250 में। न्यू कलर लॉन्च होने का वजह कंपनी बताती है कि उनके जो dominar 250 की बिक्री थी वो कुछ महीनों से धीमी हो गई थी, तो जो बाइक लवर हैं उनको एक अपनी ओर ध्यान उनका आकर्षित करने के लिए इसको तीन नए कलर के ऑप्शन के साथ पेश किया जा रहा है, जिससे वो बाइक लवर को अपनी ओर आकर्षित कर पाए और इनका जो dominar 250 है उसमें थोड़ा सा सेल में इनको ग्रोथ देखने को मिल पाए। तो यही कारण है कि Bajaj ने dominar 250 के प्राइस को लास्ट मंथ में काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया था। दोस्तों जैसा पहले Pulsar N S one sixty, N S two hundred and R S two hundred में एलो व्हील में आपको वाइट कलर दिया जाता था, सेम वही कलर स्कीम आपको dominar 250 में भी देखने को मिल रहा है। इसमें भी आपको अब वाइट कलर का देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही तीनों न्यू dominar कलर में आपको मेट सिल्वर पेंट स्कीम एक जैसा देखने को मिल रहा है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं। बाकी न्यू dominar 250 के फ्रंट फेंडर और rear fender, engine cowl, fuel tank में आपको ब्लैक कलर स्कीम देखने को मिल जाता है, जो कि तीनों मॉडल में सेम रखा गया है। बात करें कि कलर के अलावा क्या चेंज किया गया है, तो आप लोगों को बता दूं कि तीन न्यू कलर के अलावा इसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है। इंजन पावर और मैकेनिकल जो भी चीज़ें इसमें थी बिल्कुल पहले की तरह सेम रखा गया है। न्यू dominar 250 के प्राइस को अभी अनाउंस नहीं किया गया है, बट जहां तक उम्मीद है कि प्राइस में ज़्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि जब पल्सर डेगर एज एडिशन को लॉन्च किया गया था तब उसमें मामूली चेंज देखने को मिला था उसके प्राइस में, वैसा ही उम्मीद आपको dominar 250 में भी देखने को मिलने वाला है। इसमें ज़्यादा प्राइस को इंक्रीज़ नहीं किया जाएगा। लास्ट मंथ में Bajaj ने dominar 250 के प्राइस में सत्रह हज़ार तक कम किया था, प्राइस को सत्रह हज़ार तक कट किया था। जो अभी करंट प्राइस है वो स्टार्ट होता है एक लाख चौवन हज़ार से, और जबकि ये पहले आता था जब प्राइस को कट नहीं किया गया था उस टाइम इसका जो एक्स शोरूम प्राइस था वो एक लाख इकहत्तर हज़ार होता था। तो न्यू dominar 250 का प्राइस लगभग एक लाख छप्पन हज़ार तक हो सकता है। वहीं बात करें कि ये शोरूम में कब तक देखने को मिल जाएगी, तो आप मान के चलिए कि इसको पंद्रह अगस्त तक शोरूम तक डिलीवर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल यही अपडेट इस बाइक से लेकर निकल सामने आ रहा है, आ जाएगी तो इसका first view work around video आपको इसी चैनल पर देखने को मिल जाएगा। और ऐसे ही बाइक रिलेटेड न्यूज़ अपडेट के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि मैं यूट्यूब से पहले इंस्टाग्राम पे अपडेट कर देता हूँ।
मेरा इंस्टाग्राम का आईडी आपको स्क्रीन पर फ्लो करता हुआ दिख जाएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.